ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्ल चैटर्स एक इसेंशल बिजनेस है, इस पैंडेमिक वाले सिचेशन में तो गाइस काफ़े इंटरस्टिंग वीडियो होगी से लास्त जरूर देखना लेकिर उससे पहले, आगर आपने चैनल पर सुछ वाली वीडियो नहीं देखे जहां पर मैंने पूरा रॉक एपिसोड कवर किया है जहां पर हमें देखने को मिली, क्लेम और पार्टी ड्रू मैकिंटार की तरफ से महनी दा बैंक लिए काफ़े सारे क्वालिफाइंग मैच से, तो गाइस उसका लिंक है सुड़े के डिस्क्रिप्शन में, और इस सुड़े के खतम होने के बाद गाइस आप लोग उसे जाकर दूमाइट यॉनीवरसल चांपन नहीं, बल्कि एक जाकर चूक्यारी का मैचे समया। और वो होंगी हमारे ब्राउन स्टोर्मेन की ड्रू मैकेंटायर हैं अब उनकी जगर युनिवर्सल चैम्पेंट पर इसके बारे में आप लोग कहने चाहोगे मुझे आप लोग कॉमेंट करके बता सकते हूं लेकिन ड्रू मैकेंटायर से जूड़ी एक और स्थूरी है और ग मुझे ना बताई जाएं प्रूमो में यह बोलना है वो बोलना वगरा वगरा और उन्होंना एक्जामपल भी दिया कि कैसे अंद्रादे के सांथ रोके एपिसोड में मेरा मैस था और वो इसके पीछ एक रियल बैक स्टूरी है अंद्रादे के सांथ मैस करते हूं मैं इंज चीज़ें सही कर रहे है वैसे तो हर बार वो चीज़ें बिगारना चांती है बढ़ाई होव यह जो बुद्धी डबल लॉबली को मिली है यह बुद्धी उनके साथ अब तक रहे जब तक ड्रू मैकिंटार है डबल लॉबली चैंपियन अगली स्टूरी की तरफ बढ़ते लेकिन इसमें पंगा पड़ गया था कि शिपिंग के दोरानी वाला टाइल कहीं घुम गया हाला कि बाद में जाकर यह मिला लेकिन जब तक यह मिला तब तक उतनी देर हो चीज़ी थी कि डबल लवली ने अपने प्लैंस को निक्स कर दिया और यह टाटल हमें कभी भी नही जगा पर लगाना क्योंकि बैट कंदे पर रखके 35,000 रुपे लगा के पता नहीं आप क्या खुद चैंपर मन जाओंगे मुझे इसके पीछे का संद समझ नहीं आता लेकिन ना काफे लोग को मज़ा आता कि उनके पास कलेक्शन हो बैट का तो उन लोग के लिए डबल लव सूपर स्टार्स हैं वो रिस्क में है क्योंकि उनको हर बार आना है अपने शोस को टेप करना या फिर लाइव करना है जैसे बीड़ लवी करने वाली है कि मेंस्ट्रीम यूज वालों ने डबल लवी पर भी अपनी नज़र रखने अब शुरू कर दिया और उन्होंने आप मुझे नहीं लगता कि डबल लवी के उपर पड़ेगा क्योंकि अपने काम पक्ते करने थे डबल लवी करवा चुकी है बट अगर कुछ सिचुएशन आगे भिगड़ती है तो भाई कुछ कहा नहीं जा सकता डबल लवी को लेकर बट फिर भी जो मालेक साब है वो कोई ना पहले है कि डबल लवी का प्लैन है सेरा लोगन को रॉक एपिसोड में फीचर करने का लेकिन बाद मुझे अपने प्लैन को चेंज कर दिया या तो इस वज़े से कि न्यूस पहले सी बहार आ चुकेगी सबको पता लग जया है कि सेरा लोगन वापस आ रही है या फिर दूस प्लैन कर रहे हैं तो इस वह सकता कि वह फीचर कर भी लें जो फायर होएं लेकिन फिर भी गाइस एसी अंदर ये बात हैं कि डबल लगन को वापस बुला लिया या फिर गाइस वह उनको बुलाने का प्लैन कर रहे हैं इन फूचर बहुत जल्दी तो यह काफी बड़ी बात करें अब अगर उनको बुलाने था वापस तो फायर क्यों किया उसके बीची के अखाने मुझी तो नहीं पता नहीं मुझी यह पताएगी और सुपर स्टार्स को इस तरीके से वापस बुलाएगी लेकिन गाइस फिलाल यह एक अपडेट है इसके बारें बता सकता हू I hope कि WWE and Superstars को वापस बुला ले जिनको उन्होंने फायर किया है और अकर बुला रही है वापस तो वाई अच्छी booking देना वरना फिर मैं तो यही प्रिफर करूँगा कि वो उस जगह पर जाएए उस प्रमोशन पर जाएए जहां बार वो चाहते हैं कि booking उनके हिसाप से हो और कि कि 받ु का हैके हिएए जाए जाएए और शार बद बार वो ंट जाएएए जाएएए वागा जाएएऑागी जाएएएएग lets जा आएए और ले टुला वे खर रंखेएएएएं कि छुला नमे से हो और अर वो विर may फिर यहाएएएएएएभस शुलार बुलार वस झाल झाल